एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे होंगे। तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं न्यू वेज मैट्रिक्स के बारे में, क्योंकि देखिए gds को कितना सैलरी मिलेगा, बेसिक सैलरी कितना होता है, एक साल के बाद इंक्रीमेंट जब लगेगा तो कितना बढ़ेगा, कितना बढ़ेगा, इस तरह से जब इंक्रीमेंट होते रहता होते रहता है तो कितना बढ़ सकता है। जैसे यहाँ पे देखिए थर्टी पे देखिए थर्टी वन ईयर्स तक जो काम करेगा उसको कितना सैलरी मिल सकता है, चाहे G D S A B P M हो, चाहे gds B P M हो, चाहे G D S B, B P M level one से लेवल टू का हो, या लेवल करने के बाद यानी इकतीस साल काम करने के बाद G D S B P M, A B P M ये सब का सैलरी कितना हो सकता है। लेवल वन का A B P M, level one का B P M, level two का A B P M, level two का बी पी एम, ठीक है। तो आप जानते ही हैं लेवल वन से लेवल टू में जाया जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए पहला है wage scale one, assistant branch post master dak sevak level one, जिसका बेसिक सैलरी दस हज़ार रहता है और हाईएस्ट रहता है चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर। यहाँ पे देख सकते हैं इकतीस साल जब कोई काम करेगा तो चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर उसका हो जाएगा, ठीक है। स्टेज वाइज बढ़ता है। और यहाँ पे देखिए असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर dak sevak level two, और बी में देखिए ब्रांच पोस्ट मास्टर लेवल वन, यानी assistant branch post master level two का इक्विवेलेंट रहता है ब्रांच पोस्ट मास्टर लेवल वन। यहाँ पे देखिए बारह हज़ार स्टार्ट होगा, फिर बढ़ते बढ़ते उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपया इकतीस साल में हो जाएगा। उसी तरह यहाँ पे देखिए branch post master level two wage scale three, ये वेज स्केल टू था, wage scale one assistant branch post, post master का था। वेज स्केल टू मतलब लेवल वन का ब्रांच पोस्ट मास्टर और लेवल टू का असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर या डाक सेवक। और वेज स्केल थ्री में देखिए branch post master level two का चौदह हज़ार पाँच सौ से लेकर के जब इकतीस साल वो काम करेगा तो पैंतीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपया मिलेगा। तो इस तरह से देखिए साल वाइज बढ़ता रहेगा। तो अब आपको समझाते हैं। यहाँ पे देखिए जब आप ज्वाइनिंग करेंगे असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर या डाक सेवक पे तो आपको दस हज़ार रुपया देगा, उसको बोलते हैं स्टेज वन, ठीक है। जब आप बीपीएम में ज्वाइन करेंगे तो आपको बारह हज़ार रुपया देगा, ठीक है। और ये आप, आपको पहले ही लेवल टू में नहीं दिया जाएगा, ठीक है। इसीलिए जब आप ज्वाइन करेंगे तो यह मिलेगा। उसके बाद देखिए जब दूसरा साल हो जाएगा तो दस हज़ार तीन सौ रुपया आपका हो जाएगा असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर का, तब आप लेवल स्टेज टू में चले जाएंगे। बीपीएम को बारह हज़ार तीन सौ साठ रुपया दिया जाएगा। और यहाँ पे लेवल टू का बीपीएम का भी बात कर लेते हैं, चौदह हज़ार पाँच सौ से स्टार्ट होगा, चौदह हज़ार नौ सौ चालीस रुपया दो साल में मिलेगा। तीसरा साल में ए बी पी एम को दस हज़ार छः सौ दस रुपया मिलेगा, स्टेज थ्री में चला जाएगा। और बीपीएम को बारह हज़ार सात सौ चालीस रुपया मिलेगा, स्टेज थ्री में ये जा रहा है। और यहाँ पे देखिए बीपीएम लेवल टू का कितना है, पंद्रह हज़ार तीन सौ नब्बे रुपया। उसी तरह चौथा साल जब हो जाएगा तो एबीपीएम को दस हज़ार नौ सौ तीस रुपया मिलेगा, स्टेज फोर में चला जाएगा। और बीपीएम को तेरह हज़ार एक सौ तीस रुपया मिलेगा, स्टेज फोर में है। और लेवल टू के बीपीएम को पंद्रह हज़ार आठ सौ साठ रुपया दिया जाएगा। अभी हमारा स्टेज यहाँ फोर है, स्टेज फोर पे हम तेरह हज़ार एक सौ तीस रुपया हमें दिया जा रहा है, ठीक है। उसके बाद जब मेरा पाँचवा साल होगा तो जो ए बी पी एम है उसको ग्यारह हज़ार दो सौ साठ रुपया दिया जाएगा, वो स्टेज फाइव में चला जाएगा। उसके बाद बी पी एम को तेरह हज़ार पाँच सौ तीस रुपया दिया जाएगा, स्टेज फाइव पे ये भी रहेगा। और लेवल टू के बी पी एम को सोलह हज़ार तीन सौ चालीस रुपया दिया जाएगा। उसके बाद जब छः साल हो जाएगा तो ग्यारह हज़ार छः सौ रुपया दिया जाएगा लेवल वन का ए बी पी एम को। उसके बाद लेवल टू का जो ए बी पी एम या लेवल वन का बी पी एम है तेरह हज़ार नौ सौ चालीस रुपया दिया जाएगा। का छः साल हो गया है उसको सोलह हज़ार आठ सौ चालीस रुपया मिलेगा, यानी लेवल टू का बी पी एम जो छः साल काम किया है सोलह हज़ार आठ सौ चालीस रुपया देगा उसको। सात साल हो जाएगा तो ग्यारह हज़ार नौ सौ पचास ए बी पी एम को देगा, बी पी एम को चौदह हज़ार तीन सौ साठ रुपया दिया जाएगा और लेवल टू का बी पी एम को सत्रह हज़ार तीन सौ पचास दिया जाएगा। इस तरह से बढ़ते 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 अब दसवां साल जो दस साल हो जाएगा तेरह हज़ार सत्तर रुपया दिया जाएगा ए बी पी एम को और बी पी एम को पंद्रह हज़ार सात सौ दस रुपया दिया जाएगा और लेवल टू का बी पी एम को अठारह हज़ार नौ सौ अस्सी रुपया दिया जाएगा। तो इसी टाइम बहुत सारी चीज़ मॉडिफिकेशन होता है, लेवल वन से लेवल टू सब किया जाता है, लेकिन नॉर्मली अगर चलता रहा इकतीस साल तक काम करेगा तो यहाँ पे आएगा चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर रुपया हाईएस्ट सैलरी जाएगा, बेसिक सैलरी ए बी पी एम का, ठीक है, जो लेवल वन का ए बी पी एम है। और जो लेवल टू का ए बी पी एम है या लेवल वन का बी पी एम है उसको इकतीस साल में उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपया दिया जाएगा और इकतीस साल में लेवल टू के बी पी एम को पैंतीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपया दिया जाएगा। इस तरह से आप ये पे मैट्रिक्स देख सकते हैं, ठीक है, gds का आप निकाल लीजिए आपका कितना साल हुआ है, उसके हिसाब से आपको पता चलता रहेगा कि आपका बेसिक सैलरी कितना हुआ। इससे थोड़ा ये थोड़ा सा भी चेंजेस इसमें नहीं आता है, ठीक है, जितना होना चाहिए उतना ही दिया जाता है, सेम पूरा सेटअप कर दिया जाता है इस तरह से, यानी कि एक दो रुपया का डिफरेंस होगा, कुछ नहीं डिफरेंस होता है। जो यहाँ पे देखिए अगर कोई बीस साल काम करेगा लेवल वन का ए बी पी एम में सत्रह हज़ार छः सौ बीस रुपया दिया, दिया जाएगा। अगर वही बी पी एम है तो इक्कीस हज़ार एक सौ अस्सी रुपया दिया जाएगा और लेवल टू का बी पी एम है तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपया। ये सिर्फ बेसिक सैलरी है, dearness allowance, office maintenance allowance या और भी कोई अलाउंस इसमें ऐड नहीं किया, सिर्फ बेसिक की बात कर रहे हैं। उसी तरह अगर तीस साल हो जाएगा लेवल वन का ए बी पी एम का तो तेईस हज़ार सात सौ पचास रुपया दिया जाएगा। उसका लेवल स्टेज कितना है, तीस साल, तीस हो जाएगा, ठीक है। और वही बीपीएम है लेवल वन का और एबीपीएम है लेवल टू का तो अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ बीस रुपया मिलेगा जब तीस साल होगा। वही लेवल टू का बीपीएम है तो चौंतीस हज़ार चार सौ चालीस रुपया दिया जाएगा। तो इस तरह से इसको आप ध्यान से रखिए, याद रखिए और काम आता है, ठीक है, ताकि आपको चिंता ना हो कि हमारा सैलरी कट हो गया नहीं हुआ। आप खुद से भी सैलरी कैलकुलेट कर सकते हैं। वैसे भी gds को क्या एक डियरनेस अलाउंस मिलता है, बेसिक टीआरसीए मिलता है और ऑफिस मेंटेनेंस अलाउंस मिलता है, और एबीपीएम को सिर्फ स्टेशनरी चार्ज मिलता है, साइकिल मेंटेनेंस अलाउंस अलग से मिल सकता है, वो बेसिक में एडेड नहीं रहता है। अब बेसिक जो दस हज़ार है प्लस डियरनेस अलाउंस यही है। तो आप इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हो खुद का सैलरी, आपका जितना समय हुआ है उसके हिसाब से यहाँ पे सेट करके स्टेज वाइज यहाँ पे बढ़ता जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, ओके।